हाई फ्रेंड्स गूद मॉर्निंग सो आज का हमारा है डे टू इन मुंबाई सो मैं अभी जस्ट उठी एंड फटाफट से ब्रश करके ये हो गई मैं रेडी एंड इस इस माई लुक आफ तर डे चलिए अब चलता है बहार फो ब्रेकफास्ट हमने सबसे पहले करेंगे और फिर डिफरन डिफरन जगापे जाएंगे तो यहाँ पर थोड़े ही नजदिक में एक होटेल थी तो सबसे पहले हम वहाँ पे गए तो आ गया हमारा ब्रेकफास्ट है कॉफी पूरी बाजी वगए पूरी भाजी एंज़ुइंग करते ये डिसाइड कर रहे थे कि आज सबसे पहले हम जाएंगे तुवर्ड्स मेट्रो स्टेशन तो हमने सोचा मुंबई की मेट्रो में जा ही रहा है तो स्टार्टिंग पॉइंट से लेके फिनिशिंग पॉइंट तक एंज़ुइंग करता है सो स्टार्टिंग पॉइंट है यहाँ पर घाट को पर मेट्रो स्टेशन तो हम सबसे पहले यहाँ पहुँच गए तो वहाँ पर जाके सबसे पहले लिए टिकेट जो थी घाट को पर 2 वर सवा पर पर संट 40 रूबीज और जैसे हमने एंटर किया लग रहा था यह मेट्रो स्टेशन तो है लेकिन साथ जात में स्टीट मार्केट भी है क्योंकि काफी अच्छे अच्छे स्टॉल्स लगे हुए थे क्लोट्स के, फुटवार के, बैक्स और पर्सिस के और साथ में स्टेशनरीज के भी यह डाइरीज काफी यूनिक यूनिक है ना? यहाँ पर हैर क्लिप्स, बोटर बोटल्स और डिफरेंट डिफरेंट मॉक्स भी थे और यह स्टॉल्स भी काफी प्रिटी प्रिटी है वैसे आपने कभी इस तरह से मेट्रो में स्टार्टिंग पॉइंट से लेके एंड पॉइंट तक ट्राविल किया है वो आप कमेंट करके बताईए, तब तक मैं आपको बताती हूँ और क्या क्या थिंग्स हमने देखी यहाँ पे और यहाँ पेने स्टेशनरी पाउचेस भी बहुत क्यूट क्यूट थे एज थोड़े साइस में बड़े भी थे तो बहुत सारी ठींग्स एक साथ आ सकती है अरे रुकिये रुकिये, अभी स्टॉल्स फिनिश नहीं हो गए अभी तो बहुत सारे stalls बाकी भी है तब ही तो मैंने कहा ये almost street market जैसा है लग रहा है और यहाँ पे तो ring lights भी है जो शायद street markets में नहीं होती है सो काफी बड़ा है ये metro station and I think काफी कम metro stations में इस तरह से stalls होते हैं है न अब stalls सो बहुत देख लिए अब जाते हैं वहाँ पे जिसके लिए हम special आये हैं यहाँ पे जो है metro train and मुमे की metro trains भी काफी decorative है चलो फटा फट से doors बंद होने से पहले अंदर बैट जाते है ये starting point है इसलिए हो सकता है कि यहाँ पर बैटने की जिगह मिल जाए वरना metro trains तो जनरल इतनी busy रहती है मतलब इंदर से इतनी ज़्यादा full रहती है कि बहुत सारे लोगों को तो खड़े खड़े ही travel करना पड़ता है and metro trains से उतरने के बाद हमें अजानक से mind में आ कि कुछ selfies ले ले and कुछ photos भी click कर ले so metro का डोर बंध होके metro जब चलने लगी तब हमारी selfies and pictures चालू हुई but finally तभी train के साथ photo तो आ ही गया था and वर्सवा metro station से अभी हम जा रहे है लोखन वाला market so फटा-फट से auto में बैट गए and कुछ ही minutes में पहुँच गए actually वो street markets न वर्सवा metro station से काफी नजदिक है तो हमने सोचा सबसे पहले वहाँ जाते है तो कुछ ऐसा है look लोखन वाला market का actually अभी हम just breakfast करके पहुँचे ही थे न तो थोड़ा सा early था मतलब काफी सारे shops अभी open हो रही थी and काफी shops open हो भी गई थी ये sweet shop मेंना sweets बहुत unique unique थी लेकिन अभी हमें book भी नहीं लगी थी and अभी हम ले लेते तो वो सब carry करके चलना पड़ता तो इसलिए हमने कोई sweet वहाँ से pack कर वाके ली नहीं and अभी हम जा रहे है कहा जा रहे है can you guess एक मिनिटा मैं भी ममा से पूछ के बताती हूँ हम कहा जा रहे है ओहो मैं बता देती हूँ हम जा रहे है towards hill road actually यहाँ से hill road थोड़ा सा दूर था तो साथ साथ में रिक्षा में enjoy भी कर रहे थे and यहाँ पर पाँच के हमने पिया milkshake क्योंकि हमें थोड़ी सी भूख लग रही थी actually generally यह होता है मेरा lime juice time and उसकी जगह अभी हम पी रहा है milkshake and यह है chocolate milkshake and यहाँ का milkshake ना काफी मस्त था and फिर hill road शॉपिंग मार्केट में से यह मैंने एक boot strike किये लेकिन यह थोड़े से tight हो रहे थे मतब fitting उपर से loose था and वैसे यह थोड़े से tight थे तो एकदम comfortable नहीं लगे और फिर वस hill road थोड़ी देर में explore हो गया and उसके बाद हम पहुंच गे Elko and Lassa Market so Elko Market में आया है तो of course पानी पूरी तो खानी बनती है लेकिन अभी तो of course भूख नहीं लगी क्योंकि हमने just milkshake पिया ही इसलिए सबसे पहले हम आये उसके सामने ही जो Lassa Market है उसमे and वहाँ पे हम देख रहे है different different accessories and यह वाली earrings तो एकदम ही matching है मेरे necklace से so जो अभी हम earrings देख रहे थे ना उनमें से काफ़ी सारी ऐसी earrings थी जो एकदम ही different and unique थी मतलब इनमें से कुछ-कुछ patterns तो of course available होती है general markets में भी लेकिन यह वाले markets में न accessories तो काफ़ी different different and obviously बहुत unique है and काफ़ी jewelries ने एकदम designer भी है साथ में and काफ़ी ऐसी ear tops या फिर earrings थे जिनके थे pastel colors तो वो भी हमने 223 earrings ली क्योंकि as you know मुझे pastel colors भी बहुत पसंद है so finally हमने कुछ accessories ली and फिर आगे-ागे market को explore करने निकल पड़े and ये सारे उपर जो belts लगाया हुए है वो तो बहुत ही must थे तो चलो अब चलते है Elko market में and वहाँ पर खाते है पानी पूरी ये वाले board में न बहुत सारे different varieties of recipes है of only strawberries वैसे Lasa market हम पिछली बार जब मुंबई आया थे तब तो आये ही थे उसमें लेकिन आज सोचा कि फिर से पूरी Lasa market देखते है कि क्या-क्या things वहाँ पे new आई है and वही देखते देखते lunch का time भी हो गया था so आज lunch में हमने खाई noodles, sugar can juice और फिर खाई पानी पूरी and specially यहाँ की पानी पूरी न मुमा को बहुत ही ज्यादा पसंद है फिर पूरा एल को एन Lasa market तो explore कर ही लिया था इसलिए वहाँ से नस्दीक था linking road तो हम आगई यहाँ पे and footwear की तो यहाँ पर इतनी सारी varieties है कि यहाँ पर जब हम आते हैं तो एक footwear तो ज़रूर लेने का मन करता है और वैसे भी हमें black boots की pair तो लेनी थी and यहाँ पर बहुत अच्छे भी मिल गए तो वो हमने purchase कर लिए and यह bag न हमने कर ली थी यादना आपको वाव यह aeroplane कितना मस्त है actually यह garden है और उसमें है यह dummy aeroplane and of course real aircraft से तो काफी चोटी साइज का है लेकिन काफी मज़ा आए खेलने में ऐसा है and वो garden I think चुहू में ही है and अभी हम जा रहे हैं towards चुहू बीच वैसे यहाँ पर भी पूरे square shape में एक food zone है like काफी different stalls लगे हुए है लेकिन हमें अभी ही just lunch किया तो हम सिफ बीच देखके फिर निकल पड़े next destination की तरफ तो यह market है Santa Cruz market and यहाँ पर पूरी line में भी बहुत सारे different stalls है and जात में कुछ fruits and vegetables भी है वैसे मुंबई में तो बहुत सारी जगा plane landing and take off continuous देखी रहा होता है जैसे कि आप यह market को ही ले लो फिर एक shop में गए वहाँ पर entrance में यह square suitcase थी जो मुझे बहुत ही unique लगी shape wise क्योंकि generally rectangular होती है या फिर square में इससे थोड़ी छोटी होती है and यह हम randomly different different backpacks की window shopping कर रहे थे फिर वो market में clothes and यह सारे different bags and इस तरह से हमने काफी कुछ देखा फिर हम पहुँच गए metro station और यह है अंधेरी metro station and यहां से हमें जाना है घट को पर तो सबसे पहले tickets ली and फिर यह toy shop explorer की और यह मुझे सबसे realistic mini toy car लगी वैसे बाकी की भी काफी must थी different colors भी available थे जैसे कि blue, white, black, yellow and और भी and यहां पर बहुत सारी और things भी थी and साथ में कुछ-कुछ stationaries भी थी और ज्यादा तर stationaries में यहां पर pens थी तो हम घाट को पर पहुँच गए है and पहुँचते ही हमने दूसरी train को जाते हुए देखा बैसे metro train की speed इतनी fast होती है कि सब लोग एक जगह से दूसरी जगह एकदब metro speed में पहुँच जाते है चलो फटा फट नीचे चलते हैं फिर खाओ गली भी तो जाना है न and actually जब हम अंदरी metro station से यहां पर आ रहे थे तो अंदरी metro station में इतनी ज़्यादा भीड थी tickets लेने में यह हमें आदा गंटा निकल गया and अभी हम finally बैट गे रिक्षा में and जा रहे है towards खाओ गली क्योंकि डिनर का time हो गया था और हमने सोचा खाओ गली में एक बार जाना तो बनता है है न बसे आज पूरे दिन में सारी जगह explore करने का बहुत मज़ा आया and कुछ-कुछ जगह पर तो हम already चाह चुके थे so वहाँ पे भी क्या-क्या new आया है वो भी देखने का काफी मज़ा आया and अभी हम आया है एक restaurant में जो है खाओ गली में वैसे menu list तो इतना बड़ा था कि सोच रहे थे क्या order करें के हम पहुंच गए hotel room में वैसे आपने मुंबई के कौन से कौन से different street markets and different cowgallies explore की है अरे हाँ वैसे आपको next long videos में क्या-क्या चाहिए वो आप जदले-जदले से comment में बता दीजिए and उस according एक-एक करके मिलाती रहूंगी and now it's time to show की हमने क्या-क्या लिया है तो आज तो हम सारे की सारे street markets में गए थे तो ये सारे shopping वहाँ की है ये सारे earrings वो है जो हमने Lassa market से ली थी and वहाँ पे भी काफ़े unique unique varieties थी तो मैंने सुचा जो different different varieties अभी मेरे पास नहीं है वो लेते है and the best thing is कि उसमें से ये वाले earrings मैंने जो आज necklace पहना है उससे एकदम matching है and next है ये boots so आज की shopping के से लिए के comments में बताना मिलता है next video में बाई